नमस्कार दोस्तों, shyam LCA GS class में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में मछली से संबंधित जितने भी जीके जीएस प्रश्न बनते जो एसएससी रेलवे एग्जाम में पूछे जाते हैं वो सभी प्रश्न बताऊंगा, आप ध्यान से समझिएगा। दोस्तों आप लोग मछली तो खाते लेकिन मछली से संबंधित आपके एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछा जाता है, कौन कौन सा प्रश्न पूछा आपको इसको बारीकी से देखने की ज़रूरत, आप लोग इसको ध्यान से इग्नोर कर देते इसलिए आपको गलती हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो मैं शुरू करता हूँ मछली से संबंधित कौन कौन सा प्रश्न बनते। ठीक है, तो देखिए इस वीडियो में पूरा मछली से संबंधित ही क्वेश्चन रहेगा। देखिएगा, समझिएगा दोस्तों, मछली समझिएगा। सबसे पहले मछली के अध्ययन यानी समझिएगा नीली क्रांति का संबंध किससे है, तो मछली से। नीली क्रांति का संबंध किससे है? मछली से। पूछेगा नीली क्रांति का संबंध किससे है? मछली से। टू द पॉइंट बात करेंगे, एग्जाम में जो प्रश्न पूछे जाते हैं। और समझिए मछली के अध्ययन को क्या कहते हैं? इक्थियोलॉजी। मछली के अध्ययन को क्या कहते हैं? इक्थियोलॉजी, ध्यान रखिएगा। ठीक है, और पीसी कल्चर का संबंध भी मत्स्य पालन से डायरेक्ट पूछेगा कि पीसी कल्चर का संबंध किससे है, तो मछली पालन से, मत्स्य पालन से। ठीक है, मछली का सबसे बड़ा उत्पादक देश अगर पूछे ना, तो मछली का सबसे बड़ा उत्पादक देश अगर पूछे तो जापान होगा, ध्यान रखिएगा। ठीक है, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। ठीक है, और मछली भारत में सबसे ज़्यादा किस राज्य में पाया जाता है, तो वेस्ट बंगाल यानी पश्चिम बंगाल, ध्यान रखिएगा। और मछली के राजा किसे कहते हैं, तो जैसे फलों का राजा किसे कहते हैं, आम को, फलों की रानी किसे कहते हैं, लीची को। इसी तरह होता है मछलियों का राजा किसे, कौन से मछली को कहते हैं, शार्क मछली को। तो मछलियों का राजा किस मछली को कहते हैं, शार्क मछली को। लेकिन यहाँ समझने योग्य बातें हैं, अगर पूछ दे कि कैंसर के दवा के लिए कौन सा मछली उपयोगी है, तो कैंसर दिवस चार फरवरी को मनाते हैं, लेकिन कैंसर के दवा के लिए कौन सा मछली उपयोगी है, तो इसको ध्यान रखिएगा, स्टार फिश, नजर रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, और यहाँ समझिएगा कि पूछे कि मछली में कितने चैम्बर होते हैं, यानी हृदय का कक्ष, तो मनुष्य में तो चार होते, तिलचट्टा में तेरह, लेकिन मछली में पूछे ना कितने हृदय का कक्ष होते हैं, तो दो चैम्बर होते। कितने होते? दो चैम्बर, ध्यान रखिएगा। मछली के लीवर के तेल में अधिक मिलता है, देखिए मछली के लीवर के तेल में अधिक मिलता है कौन सा विटामिन, तो विटामिन अगर ध्यान से समझिएगा तो विटामिन डी पाया जाता है, हालांकि मछली में विटामिन ए भी पाया जाता है, ध्यान रखिएगा, लेकिन सर्वाधिक पाया जाता है मछली के लीवर के तेल में। अगर पूछे कौन सा विटामिन पाया जाता है तो विटामिन डी, इस पर नजर रखिएगा। ठीक है, विश्व की सबसे छोटी मछली का नाम क्या है? विश्व की सबसे छोटी मछली का नाम पूछे तो ड्वार्फ गोबी है, जो किस महासागर में पाया जाता है? हिंद महासागर में पाया जाता है, इस पर भी नजर रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, और देखिए डेंगू मछली को खाता है कौन सा? डेंगू जो मच्छर होता है ना, डेंगू मच्छर समझिएगा, उसको एक मछली खाता है तो उसे गैम्बूसिया मछली कहते हैं। तो गैम्बूसिया जो डेंगू, डेंगू मच्छर को कौन सा मछली खाता है? तो गैम्बूसिया मछली। पूछता है डेंगू नियंत्रण कौन सा मछली है, तो कौन सा है? गैम्बूसिया मछली। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंसुत जल में मछली क्यों जीवित, जीवित नहीं रह सकता? आंसुत जल में मछली क्यों जीवित नहीं रह सकता है? ये क्वेश्चन आपके एनटीपीसी एग्जाम में पूछा हुआ है, ठीक है। तो मछली जल में यानी आंसुत जल में मछली क्यों जीवित नहीं रह सकता है? परासरण के, परासरण मछली के शरीर के तरल पदार्थों का पतला कर देता है, इसके लिए नहीं रहता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नजर रखिएगा। मछली में पाई जाने वाली वसा को छोड़कर सभी जंतु के वसा को संतृप्त होती है, जो क्यों? वैसे मछली में जो भी वसा पाई जाती है वो संतृप्त होती है। तो क्या होती है? छोड़कर मछली में पाई जाने वाली वसा को छोड़कर सभी जंतु के वसा संतृप्त होती है, जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। समझिएगा ध्यान से, ठीक है। अभी और यहाँ पे दो तीन प्रश्न और आपके एग्जाम में पूछा जाता है, उसको ध्यान रखिएगा। वो सभी प्रश्न आप लोग अपने स्तर से तैयारी कीजिए, ठीक है दोस्तों। तो मैं बता रहा हूँ वो कौन कौन सा। इसमें देखिए मछली जो सांस लेता है किसके द्वारा सांस लेता है, इसका जवाब आप लोग कमेंट में दीजिएगा। देखिए कुछ मछली है जिसे झूठा मछली, मछली कहते हैं। जैसे दोस्तों आप लोग जानते हो झींगा मछली, झींगा मछली वास्तविक मछली के शरीर श्रेणी में नहीं आता, उसको झींगा मछली झूठा मछली, मछली भी कहते हैं। तो इसी तरह झूठा मछली, मछली कौन कौन सा है, इसका जवाब आप लोग कमेंट में दीजिएगा। तो ये दोनों क्वेश्चन को आप कमेंट में दीजिए। तीन क्वेश्चन, एक मछली दिवस कब मनाते हैं ये, और उसके बाद झूठा मछली कौन कौन सा है, इसका जवाब आप लोग कमेंट में दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आवे तो आप लाइक कर देना और शेयर भी कर देना। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए। फिर मिल।